नमस्कार मेरा नाम है अमित परताप सिंग और आप देख रहे जेमडी निव यूटूब चैनल यूपी के हातरस में मंगलवार को हाहाकार मच गया विशव हरी उफ सूरजपाल बाबा के सत्संग में भगदड मच गई हातरस सत्संग कांड में अभी तक 120 से ज़्यादा लोगों की मोते हो चुकी है जिसमें ज़्यादतर महिलाएं, बुजूर्ग और बच्चे सामिल है मेडिया रिपोर्ट्स के अनुसार इस कांड में 114 महिलाओं की और 7 पुरसों की मोत हो चुकी है मरने वाले सभी लोग सत्संग में भोले बाबा का परोचन सुनने आये थे हातरस की इस घटना ने सब को ज़गजोर दिया है हस्पिताल के भार लासों के धेर पड़े हुए हैं, रोते बिलकते प्रिजन है मगर हातरस में मोत का सत्संग कराने वाला भोले बाबा अपने फॉलोवर्स को देखने तक नहीं आया वे पुलिस को लगातार चकमा दे रहा है अब सुरजपाल उर्फ भोले बाबा की एक और करतूत सामने आई है खुद उसके परिवार के एक सदसे ने उसकी पॉल खोली है सुरजपाल उर्फ भोले बाबा के चोटे भाई की पतनी ने नुज 18 को इंडरू दिया है जिसमें उसने बादचित के दोरान भोले बाबा की पॉल खोली है और उसकी करतूत को कैमरे के सामने बताया है सुरजपाल उर्फ भोले बाबा के चोटे भाई की पतनी ने कैमरे के सामने बातचित करते वे बताया की सुरजपाल उर्फ भोला बाबा उसके बच्चों के साथ मार्पिट करता था बाबा के चोटे भाई की पतनी ने बताया की एक बार बाबा ने उसके बच्चों के साथ मार्पिट की थी जिसका मामला थाने में भी पोचा था जिसके बाद से बाबा के छोटे भाई के परिवार ने बाबा से दूरी बना ली थी यहां तक कि सूरजपाल उर्फ भोडा बाबा अपने छोटे भाई की मोत में भी नहीं गया था सूरजपाल के छोटे भाई की पतनी ने आगे कहा कि वे परिवार की किसी भी सदस्य की मोत पे नहीं आया था हमारे परिवार का उससे कोई लेना देना नहीं है चलिए अब आपको बता देते हैं कि कैसे सूरजपाल उप भोले बाबा बना और उसने अपना सपर कैसे सरू किया बाबा सूरजपाल अब कथावाचक विसवहरी सरकार उप भोले बाबा के नाम से जाना जाता है मीडिया में रिपोर्ट है कि भोले बाबा ने अपना सपर आगरा से ही सुरू किया था आगरा से ही सुरजपाल की विसवहरी सरकार और भोले बाबा बनने का सपर सुरू हुआ था सुरजपाल अपने परिवार के साथ आगरा के केदार नगर में रहता था और उसने दीरे दीरे सपेत कपड़े पहन कर अपनी पहचान बनाई फिर आसपास की महिलाओं के लिए वे बाबा बन गया उसके बाद सुरजपाल ने आगरा के केदार नगर में बनी अपनी एक छोटी सी कुटिया से ही बोले बाबा बनकर सत्संग और पाठ पुजा करना सरू कर दिया और उसने थोड़े ही समय में सपेत कपड़े वाले बाबा के नाम से पहचान बना ली आज की इस रिपोर्ट में बैस इतना ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और सेर करें अपने सातियों के साथ साति अगर चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो मिलते हैं नई वीडियो में नई रिपोर्ट के साथ तब तक देखते रहे जैमनी न्यू चैनल को और पाए हर खबर इधर